हेलो गुड मॉर्णिंग वेलकम टो कीशू की चाना आज मैं आप लोग के सांद सेयर करने जा रही हूँ पीनट वर्फी यानि की मुमफली की बर्फी की रेस्पी इसे आप मुमफली चिक्की भी बोल सकते हैं लेकिन इसका जो बनाने का मेथड है वह थोड़ा डिफरेंट है चिक्की से और यह सर्दियों का इस्पेशल रेस्पी है तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं इससे पहले अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो फिलीज इस वीडियो को लाइक करें, सेयर करें, कॉमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल इकन को ज रोष्ट होने देंगे, पीनर्स जो है अच्छे से रोष्ट हो चुके हैं क्योंकि इसमें से क्रेकल यान की चटकनी की आवाज आने लगी है, अब हम गैस का फिलिम आफ कर देंगे, अब हम इसको एक बोल में ट्रांस्फर कर लेंगे, अब हम एक कोटन का कपड़ा लेंगे और उसमें ढालेंगे पीनर्स को, और हाथों से रप करते हुए हम इसके स्किन को वाहर कर लेंगे, हमने यहाँ जितना हो सकता था, इसके स्किन को रिमूव कर दिया है, अब हम इसको मिक्सर ग्रैंडर में कोर्शली ग्राइंड करेंगे, यानि कि दर दरा कूटलेंगे, इस वेले स्पून करीमे घी आप चाहें तो घी के जगा थोड़ा सा पानी वी यूज़ कर सकते हैं और मेडियम फ्लेम पे हम इसे मेल्ट होने देंगे हमें गुर को सिर्क मेल्ट करना है इसका चासनी नहीं बनाना है गुर जो है वो मेल्ट होना सुरू हो चुगा है इसलिए हम इसे चलाते रहेंगे तो गुर पूरी तरह से मेल्ट हो गया है आप देख सकते हैं हम इसका चासनी नहीं बनाएंगे हम आपको पहले ही बोले थे अब हम गैस का फिलिम आफ कर देंगे और इसमें डालेंगे ग्राइंड किया हुआ पीनट साथी हम इसमें डाल रहे हैं थोड़ा सा रोश्टेट सिसमें सीट्स यानी की तिल या ओफ नल आप चाहें तो इसकीप कर सकते हैं थोड़ा सा इलाची पाउडर और इसे मिक्स करेंगे यहां हमने एक प्लेट लिया है जिसको हमने घी से हलका ग्रीज किया हुआ है अब हम इसमें गुल का जो बैटर है उसको डालेंगे और इस पैचुला की हिल्प से हम इसे इस्प्रेट करेंगे तो हमने इसे अच्छे से इस्प्रेट कर दिया है अब हम इसको 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि यह जेट हो जाए पंद्रह से 20 मिनट हो चुके हैं अब हम एक नाइफ लेंगे और इसको कट करेंगे तो आप देख सकते हैं बहुत ही इजली कट हो जा रहा है यह अच्छे से से शेट हो चुका है हम इसको स्क्वायर सेप में कट कर रहे हैं आप अपने मन पसंद का सेप दे सकते हैं तो आप देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट हुआ है और इसली टूट भी जा रहा है आप इसको दो से तीन दीन के बाद भी यूज करेंगे तो भी इतना ही सॉफ्ट होगा या बिल्कुल हाड नहीं होगा और दात में चिपकेगा नहीं तो आप इसे जरूर ट्राइग करें और अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगए हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें कॉमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल एकन को जरूर प्रेस करें ओके बाई मिलते हैं फिर आपसे एक नेक्स्ट टूडियो में तब तक के लिए टेक क्यार थैंक्स पॉर वाचिंग